आज 10 जनवरी का दिन है और 10 जनवरी के आज के दिन दो बड़ी घटनाएँ। एक तरफ पठान फिल्म, शाहरुख खान की जो फिल्म आ रही है पठान फिल्म, उसका ट्रेलर रिलीज हुआ। सबको पहले से मालूम था कि पठान फिल्म आने वाली है, उसका ट्रेलर रिलीज होने वाला है। और दूसरी तरफ राहुल गांधी की भारत यात्रा को कवर करने के लिए पहली बार रवीश कुमार पहुँचे थे और उनकी पहली फिल्म आई। शाहरुख खान का ट्रेलर इतना बड़ा सिस्टम, इतनी बड़ी जो है उसके पीछे बैकिंग आप कह सकते हैं, तमाम बॉलीवुड के एक्टरों ने, तमाम हॉलीवुड के एक्टर, तमाम जो है वो और दूसरी इंडस्ट्री के एक्टरों ने जो है उस पर उस लिंक को बाकायदा ट्वीट किया। लेकिन शाहरुख खान के ट्रेलर के ऊपर, शाहरुख खान की जो मूवी आ रही है उसके ट्रेलर के ऊपर व्यूज कम आए और रवीश कुमार के व्यूज ज्यादा है। एक तरह से रवीश कुमार ने शाहरुख खान को भी पछाड़ दिया, शाहरुख खान की फिल्म का ट्रेलर जो है उसको भी पछाड़ दिया। ये आप देखिए, सबसे पहले मैं आपको शाहरुख खान का ही दिखाता हूं, जिस यूट्यूब चैनल के ऊपर इनका ट्रेलर रिलीज हुआ है, ये Y R, Y R F एक जो है वाई आर एफ तेलुगु है और इस पर इसका ट्रेलर रिलीज हुआ है और पांच लाख बत्तीस हजार जो है इसके सब्सक्राइबर हैं और 9 घंटे के अंदर इस पर व्यूज है चार लाख सत्तानवे हजार, पांच लाख से कम 9 घंटे के अंदर। वहीं पर रवीश कुमार, रवीश कुमार के जो सब्सक्राइबर हैं तीन दशमलव सात नौ, यानी करीब जो है वो चार लाख चार मिलियन के आसपास है और इस पर एक घंटे के अंदर जो है वो यहां पर दिख रहे हैं आपको तीन लाख आठ हजार व्यूज। तीन लाख आठ हजार लोग जो है वो रवीश कुमार को देखने के लिए एक घंटे के अंदर आ गए। पठान को देखने के लिए पांच लाख लोग आए हैं नौ घंटे के अंदर, जबकि कितने सारे लोगों ने जो है इसको पहले से बताया होगा, दिखाया होगा। सोचिए जरा इस बात को, रवीश कुमार की लोकप्रियता या यूं कहे कि रवीश कुमार के जरिए इस यात्रा को देखने की लोकप्रियता। रवीश कुमार पहली बार पहुंचे थे और जाहिर तौर पर पहली बार जब वो पहुंचे 50 मिनट के आसपास की उनकी वीडियो है, उस वीडियो के अंदर रवीश कुमार ने टेंट में जिस तरह से कुछ एक वीडियो हमने दिखाई आपको, उस तरह से जाकर के यात्रियों से बात की है कि क्या बदला है। जो सवाल लगातार हम पूछते रहे यात्रा के अंदर, वही सवाल रवीश कुमार ने भी वहां पर जाकर के पूछे और लोगों ने बताया कि किस तरह से चीजें बदली है, क्या कुछ हुआ है। पहले जो है वो राहुल गांधी के बारे में बात करते थे तो कांग्रेस के नेताओं को किस तरह से जो है वो दुबकना पड़ता था, लेकिन अब कांग्रेस के नेताओं के पास में तर्क आ गया है कि राहुल गांधी जो है वो यात्रा कर रहे हैं और इस तरह की यात्रा क्या कोई और नेता कर सकता है? क्या अपनी इस यात्रा के अंदर राहुल गांधी ने कोई भी भड़काने वाला बयान दिया? इस तरह की तमाम बातें लोगों ने वहां पर बताई।
और इन लोगों की बातों को और देश के लोगों ने सुना, बम्पर रिकॉर्ड स्तर पर लोगों ने सुना। एक घंटे के अंदर तीन लाख लोग आ जाना, इत, इतने कम समय में के अंदर जो है वो इतने ज्यादा लोगों लोगों का देखा जाना, और 50 मिनट के आसपास की पूरी एक वीडियो को देख रहे हैं, यानी कोई एक ब-, फिल्म होती है वो करीब जो है वो दो ढाई घंटे की एक फिल्म होती है। वो फिल्म जो कितने मेहनत से, कितने बड़े कलाकारों से और कितना उसमें इफेक्ट वगैरह डाल करके वो बनाई जाती है, उस फिल्म को देखने के लिए लोग पैसा खर्च करके जाते हैं, उसको लेकर भी लोगों की इतनी दिलचस्पी नहीं है जितनी लोगों की दिलचस्पी भारत यात्रा को लेकर के है, रवीश कुमार को लेकर के है। सोचिए जरा इस बात को। देखिए, एक बात को मैं सच्चाई से आपको स्वी-, बताना चाहूंगा कि भारत यात्रा हमने भी कवर की है और लोगों ने इसी तरह से प्यार दिया है, लाखों लोगों ने देखा है। एक एक दिन के अंदर तीस-तीस लाख लोगों ने हमारे चैनल के ऊपर भारत यात्रा को देखा है। और मैंने यात्रा उस वक्त कवर की थी जब कोई और यात्रा को चैनल कवर कर भी नहीं रहा था। मैं यूट्यूब की दुनिया की बात कर रहा हूं। मेन स्ट्रीम मीडिया भी शुरुआत के दो तीन दिन तक रुकी और उसके तीसरे दिन जो है वो ज्यादातर चैनल मैं वहां पर पूछ रहा था कि आज न्यूज एटीन वाले नहीं दिख रहे, बोले चले गए। आज वो नहीं दिख रहे, वो भी चले गए। आज एबीपी न्यूज नहीं दिख रहा, वो भी चला गया। तीसरे चौथे दिन सब चले गए थे, वापसी चले गए थे। तमाम नेताओं के इंटरव्यू हुए, लोगों के हुए और अपना मटेरियल कलेक्ट किया और चले गए। लोगों ने देखा सत्तर दिनों तक करीब जो है लगातार कंटिन्यूअसली, लगातार सत्तर दिनों के करीब मैंने ये यात्रा दिखाई है और शायद किसी और चैनल ने सत्तर दिनों तक लगातार यात्रा नहीं दिखाई होगी। और खास करके उस हिस्से के अंदर दक्षिण भारत में यात्रा हमने कवर करके आपको दिखाई थी, क्योंकि वहां पर लैंग्वेज की एक बड़ी प्रॉब्लम थी। केरल के अंदर जो है वो मलयालम भाषा थी, तमिलनाडु में तमिल थी, कन्नड़ थी। फिर लोगों की वो बातों को सुन करके फिर आपको बताना बड़ी एक चैलेंजिंग काम था और इसीलिए लोग वहां पर जा नहीं रहे थे। एक शुरुआत थी, अब लोगों को लग रहा है कि हाँ यात्रा है, बड़ी यात्रा है, लोग जुड़ रहे हैं, लोग बड़े-बड़े आ रहे हैं, कवर भी कर रहे हैं। लेकिन यात्रा को लेकर के जिस तरह से शुरुआत में जो वहां से रिस्पॉन्स मिला, और वो रिस्पॉन्स तब लोग कह रहे थे कि ये केवल और केवल साउथ में है, आगे नहीं होगा, उससे वो चीजें बढ़ती हुई चली गई। और यही वजह है कि रवीश कुमार के चैनल पर आज इतने कम समय में इतने ज्यादा लोग उमड़ करके आ रहे हैं। इसकी केवल और केवल जो है वो वजह यही है कि लोगों का धीरे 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 जो झुकाव है वो कांग्रेस पार्टी की तरफ, राहुल गांधी की तरफ साफ तौर पर दिख रहा है। रवीश कुमार ने निश्चित तौर पर और भी कई सारी वीडियो बनाई है और मैं ये भी बताता हूं आपको, रवीश कुमार की वो वीडियो आई थी जिस, जिस वीडियो में रवीश कुमार बात कर रहे थे कि मैंने इस्तीफा क्यों दिया, उस वीडियो के ऊपर भी रवीश कुमार के एक घंटे के अंदर तीन लाख व्यूज नहीं थे। ये मैं आपको सच्चाई साथ बता रहा हूं। बाद में वो वीडियो जो है वो करीब दो तीन मिलियन वीडियो चली है और ज्यादा वीडियो भी शायद वो चल गई होगी। लेकिन शुरुआत में एक घंटे के अंदर इतने व्यूज नहीं थे, लेकिन इस वीडियो के अंदर एक घंटे के अंदर तीन लाख लोगों का आना यह बता रहा है कि हाँ, रवीश कुमार को लेकर भी लोगों की दिलचस्पी है और भारत यात्रा को लेकर भी लोगों की दिलचस्पी है। क्योंकि रवीश की और कोई, कोई वीडियो आप उठा करके देखिए, उस, उनके चैनल पर जाकर के देखिए, तो एक घंटे के अंदर तीन लाख, ढाई लाख, दो लाख एक घंटे के अंदर जो है वो वीडियो नहीं चली है। हाँ, उनकी वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स है, कहीं पर जो है वो वीडियो एक मिलियन है, डेढ़ मिलियन है, दो मिलियन है, चार मिलियन है, है कोई छह लाख है, कोई आठ लाख है, कोई सात लाख, कोई चार लाख, दो लाख है, लेकिन इस तरह से रिस्पॉन्स नहीं था। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि यह रिस्पॉन्स दो तरफा है, एक राहुल गांधी की इस यात्रा को देखने समझने का और दूसरा रवीश कुमार को। और इसीलिए जो है वो शाहरुख खान जैसे बड़े स्टार का एक ट्रेलर जो है वो भी मात खा रहा है एक यूट्यूब चैनल के जरिए, एक पत्रकार के जरिए, एक यात्रा के जरिए। राजनीति को लेकर के पूरे देश में अगर कहीं पर भी आप चले जाइए तो राजनीति को लेकर के लोगों की इतनी दिलचस्पी नहीं होती है जितना एंटरटेनमेंट को लेकर के लोगों की दिलचस्पी होती है। और इसीलिए रैलियों के अंदर लोगों को ले जाना पड़ता है और थिएटर के अंदर लोग पैसा दे करके देखने के लिए फिल्म जाते हैं। मेरी बात को आप गहराई से समझ रहे हैं। लोगों की जो दिलचस्पी होती है वो एंटरटेनमेंट में ज्यादा होती है, इसीलिए लोग जो है वो पैसा दे करके, पैसा खर्च करके भी फिल्म देखने के लिए जाते हैं। और रैलियों में, यात्राओं में और कई सारी चीजों में कांग्रेस भले ही कहे कि अपने आप से आ रहे हैं, तमाम बातें हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो है वो लोगों को पुशअप करना पड़ता है। और इस बात को मैं भी कह सकता हूं, डंके की चोट पर कहता हूं, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को वहां पर जो स्थानीय विधायक होते हैं और तमाम नेता होते हैं, उनको गांव-गांव में और लोगों को पहुंच करके पहले बताना पड़ता है कि फलां दिन आपके यहां से यात्रा निकलेगी, आप आइए, राहुल को सुनिए, या लोगों को निमंत्रण दिया जाता है। और फिर चाय नाश्ते का भी इंतजाम होता है, इस बात में भी कोई दो राय नहीं है। हां, बड़ी संख्या में लोग अपने आप से घरों के ऊपर खड़े हो जाते हैं, जुट जाते हैं, इनमें भी कोई संदेह नहीं है। और वो तस्वीरें भी लगातार हमने आपको दिखाई है। तो बहरहाल जिस तरह से रवीश की इस यात्रा, रवीश की इस कवरेज के अंदर लग, जिस तरह से लोगों का जो प्यार उमड़ करके आया है और शाहरुख खान के फिल्म को भी जो है वो धता बता रहे हैं, इसको आप किस तरह से देखते हैं, किस तरह से समझते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।